तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं sodium के बारे में, यानी कि sodium होता क्या है, इसके काम क्या होते हैं हमारे शरीर के अंदर। अगर यह शरीर के अंदर लो हो जाए, यानी कि sodium के लेवल अगर कम हो जाए, तो हमें किन किन बातों का सामना करना पड़ सकता है, किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। तो चलिए हम बात करते हैं पहले कि sodium एक्चुअली में होता क्या है। तो दोस्तों यह एक electrolytes होता है और जब हम बाहर से कोई भी अगर भोजन लेते हैं, कोई भी डाइट अगर हम लेते हैं, तो उस डाइट के माध्यम से हमको sodium प्राप्ति होती है हमारे शरीर के अंदर। जो sodium होता है यह हमारे शरीर के अंदर बॉडी फ्लूइड और वाटर को मेंटेन करने का काम करता है। इसके अलावा और क्या-क्या काम होते हैं इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो sodium होता है दोस्तों, यह हमारे शरीर के अंदर अगर किसी को बीपी का प्रॉब्लम है तो ये उसको मेंटेन करने का काम करता है, या किसी को अगर हार्ट बीट का प्रॉब्लम है तो ये उसको भी मेंटेन करने का काम करता है। डायबिटिक में भी अगर बहुत सारे लोग इंसुलिन लेवल लेते हैं, इंसुलिन लेते हैं, तो ये इंसुलिन लेवल को कंट्रोल करने का काम करता है, यानी कि जो sodium होता है। जो फीटल होते हैं उनके डेवलपमेंट में भी इसका बहुत ज़्यादा योगदान होता है, यानी कि sodium की वजह से फीटल डेवलपमेंट होता है। अगर किसी को ब्रेन का प्रॉब्लम है, जो नर्वस सिस्टम होता है उसको सुचारू रूप से चलाने का काम करता है। जो हमारे स्मूथ मसल्स होते हैं वो sodium की वजह से ही सही तरीके से काम करते हैं। तो ये कुछ ऐसे कार्य होते हैं जो sodium की वजह से हमारे शरीर में इन सब का सुचारू रूप से चलता रहता है। लेकिन ऐसी क्या स्थिति आती है जहाँ पर अगर लो हो जाए, यानी कि sodium लेवल शरीर के अंदर अगर लो हो जाए, तो हमें क्या-क्या प्रभाव का सामना करना पड़ सकता है या हमारे शरीर के अंदर क्या-क्या चेंजेस देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, सबसे पहले अगर किसी व्यक्ति के शरीर में अगर sodium लेवल अगर कम हो जाए तो उस व्यक्ति को कन्फ्यूजन हो जाती है, यानी कि कन्फ्यूज हो जाता है, उसको कुछ समझ में नहीं आता है क्या करना है या क्या नहीं करना है। जब उसको बात करने में गड़बड़ाहट होती है, यानी कि वो ठीक से बात नहीं कर पाता है, चलने फिरने में उसको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, उसके शरीर में जगह जगह पर ऐंठन पैदा हो जाती है, यानी कि ऐंठन होने लगता है, बॉडी में पेन होने लगती है, या उसको ज़्यादा नींद आने लगता है, यानी कि अगर sodium लेवल कम हो जाए तो वो व्यक्ति ज़्यादा नींद आने लगती है उसको। डायबिटिक के स्थिति में भी जो sodium लेवल होता है दोस्तों वह कम हो जाता है। कभी-कभी आप देखते हो कि व्यक्तियों को सांस फूलने लगता है sodium कम होने के चांसेस में, और शरीर में, शरीर के अंग में कहीं भी आप देखोगे वहाँ पे सूजन पैदा होने लगती है, यानी sodium कम होने के चांसेस में। अब हम बात करेंगे दोस्तों कि अगर हाई होता है sodium हमारे शरीर के अंदर तो क्या-क्या चेंजेस देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले अगर sodium लेवल अगर हमारे शरीर के अंदर अगर हाई होता है, किसी व्यक्ति को अगर चोट लगा है तो उस कंडीशन में जो sodium लेवल होता है वो हाई होता है, या अगर सर्जरी हुआ है किसी को तो वहाँ पर आप देखोगे जो sodium लेवल होता है वह हाई हो जाता है। या दोस्तों अगर किसी को ग्लूकोज चढ़ाया जा रहा हो तो वहाँ पे भी आप sodium लेवल जो होता है वो हाई होने के चांसेस बने होते हैं। कोई व्यक्ति अगर डायबिटिक है या किसी को किडनी का डिसीज है तो वहाँ पे भी sodium लेवल हाई होता है। या अगर आप ज़्यादा मात्रा में अगर नमक लेते हैं, क्योंकि नमक में sodium होता है, तो अगर हाई लेवल में अगर ज़्यादा आप नमक लेते हैं या नमक का ज़्यादा सेवन करते हैं तो वहाँ पर आप देखोगे जो sodium लेवल होता है दोस्तों वह हाई हो जाता है, यानी कि नमक की वजह से थकान होने लगता है। अगर हाई, अगर किसी को sodium लेवल हाई हो जाता है, थकान हो जाता है, नींद नहीं आ पाता है व्यक्तियों को अगर sodium लेवल हाई हो जाता है। लो बीपी के स्थिति में भी आप देखते हो जो sodium लेवल होता है वो हाई हो जाता है, या अगर sodium लेवल हाई हो जाए तो लो बीपी हो जाता है या नींद नहीं जाता है। तो ये सारे कुछ चेंजेस थे अगर हाई लेवल हो जाने के बाद से। अब बात करेंगे इसके नॉर्मल रेंजेस के बारे में। तो दो दोस्तों जो इसका नॉर्मल रेंजेस होता है sodium का वह 135 से लेके 145 मिली मोल पर लीटर तक होता है। लेकिन अलग अलग Laboratory में अगर आप टेस्ट कराते हो तो आपको अलग अलग नॉर्मल रेंजेस में डिफरेंस थोड़ा सा देखने को मिल जाएगा। यह टेस्ट करने के लिए आप कभी भी ब्लड सैंपल दे सकते हो अपने सुविधा के अनुसार, इसका कोई बाइंडिंग नहीं होता, कोई प्रिकॉशन लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो ये सारी जानकारियाँ देने वाला था इस वीडियो में। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आए हो तो नीचे comment करना, या मुझे आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना, वहाँ से डायरेक्ट मुझसे बातें हो जाएगी। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।